Hello guys, welcome back to the channel. आप देख रहे हैं Shri Bhragu herbals. मेरा नाम है निखिल भार्गव। दोस्तों वेलकम बैक. और आज का ब्लॉग फोकस है दोस्तों क्लासिकल मेडिसिन सेगमेंट चल रहा है दोस्तों, तो हम क्लासिकल मेडिसिन के ऊपर ही फोकस करेंगे। पर्पटी सेगमेंट लिया मैंने, पर्पटी सेगमेंट इसलिए लिया है क्योंकि पर्पटी सेगमेंट्स के बारे में आपको जानना ज़रूरी है, क्योंकि ऐसे बहुत सारी पर्पटीज़ हैं अपने Ayurveda में। आप अगर मेरे प्रीवियस ब्लॉग्स को फॉलो कर रहे हैं तो आप समझ जाएंगे मैं किस पर्पटी सेगमेंट की बात कर रहा हूँ, क्योंकि मैंने शुरुआत में जब ये सीरीज़ चालू करी थी तो उसमें पर्पटी का मतलब बताया था, तो आप उसको ज़रूर देखिएगा। मेरे प्रीवियस ब्लॉग्स आपको मालूम पड़ जाएगा कि पर्पटीज़ किसे कहते हैं, कैसे बनता है, किन उपयोगों में ये आता है, और अलग-अलग तत्वों से, अलग-अलग घटकों से पर्पटीज़ बनती हैं और सभी का अ-, अचूक निशाना होता है, यानी सभी के चमत्कारी लाभ होते हैं। और ये क्लासिकल मेडिसिन सेगमेंट है, तो क्लासिकल मेडिसिन के बारे में आपको जो भी चीज़ें जाननी हो आप मेरे चैनल पे देख सकते हैं। आपको कभी भी ऐसा लगे कि मेरी जानकारी अधूरी है या मेरी जानकारी गलत है तो आप मुझसे डायरेक्ट बोल सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में नंबर है, और मुझे बता भी सकते हैं कि मेरी कहाँ गलती है या कहाँ आपको ऐसा लग रहा है या कन्फ्यूजन है कोई सा भी, तो आप मेरे से डायरेक्ट पूछ सकते हैं, नो डाउट मैं उसको सुधारूंगा भी और उसको बताऊंगा भी कि मैं गलत हूँ या आप गलत हो या मुझे कुछ मिसअंडरस्टैंडिंग है या आपको कुछ मिसअंडरस्टैंडिंग है, वो सभी हम अच्छे से बात करके क्लियर करेंगे। तो आप मेरे से ज़रूर बात करिएगा दोस्तों, डिस्क्रिप्शन में नंबर है, और ऑर्डर के लिए भी आप मेरे से कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। जितनी भी ayurvedic मेडिसिन है, आयुर्वेदिक हर्ब्स हैं, वो सब मेरे पास अवेलेबल हैं, तो आप मेरे से ज़रूर कॉन्टेक्ट करिए, मैं आपको सप्लाई दूंगा। तो चलिए दोस्तों ब्लॉग स्टार्ट करते हैं। तो आज का ब्लॉग फोकस है दोस्तों शीतल पर्पटी के ऊपर। शीतल पर्पटी क्यों है, इसको क्यों बनाया गया, इसकी क्या ज़रूरत पड़ी बनाने की, इसके बारे में हम बात करेंगे। इसके घटक क्या हैं, इसमें क्या-क्या डलता है, कैसे ये बनाया जाता है, इस बारे में बात करेंगे। क्या उपयोग है, किन रोगों में ये शीतल पर्पटी यूज़ होती है, उसके बारे में बात करेंगे। और इसकी मात्रा क्या है, इसके और लेने की मात्रा और लेने का समय, ये मैं आपको ज़रूर बताऊंगा इस ब्लॉग पे। तो पूरे ब्लॉग को पूरा देखिएगा दोस्तों, अच्छे से देखिएगा, आपको सारी चीज़ें समझ में आएंगी। आप कभी भी कंफ्यूज फील नहीं करेंगे मेरे ब्लॉग्स में, और आपको जितनी भी प्रॉब्लम्स होती हैं उन सभी का निवारण मैं करने की कोशिश करता हूँ। आई होप आप मुझे सपोर्ट करेंगे, ऐसे ही आपका सपोर्ट बनाए रखिए, मैं आपको अच्छे से अच्छे नॉलेज प्रोवाइड करवाते रहूँगा। अब बात करते हैं इसके घटक के बारे में। शीतल पर्पटी की हम बात कर रहे हैं, जैसे आप स्क्रीन पे देख रहे हैं शीतल पर्पटी आता है। इसमें सबसे बड़ा डलता है दोस्तों कलमी सोडा। कलमी सोडा दोस्तों जैसे आप पिक्चर्स में देख रहे हैं, कलमी सोडा एक आयुर्वेदिक का पार्ट है। आयुर्वेदिक की दवाइयों में इसको यूज़ किया जाता है कलमी सोडा को। ये सोडा का प्रकार है, यानी ये सभी कॉम्पोजिशंस में डाला जाता है, क्लासिकल कॉम्पोजिशंस में। कलमी सोडा सफ़ेद रंग का होता है, दानेदार होता है, जैसे आप पिक्चर्स में देख पा रहे हैं। दूसरा डलता है गंधक का शुद्ध तेजाब, यानी एसिड सल्फरिक। एसिड सल्फरिक के नाम से अगर आप किसी भी केमिकल शॉप पे जाओगे या जो केमिकल सप्लाई करते हैं, वो आपको बताएँगे एसिड सल्फरिक के बारे में। एसिड सल्फरिक दोस्तों बहुत ही ज़्यादा जटिल होता है, यानी बहुत ख़तरनाक होता है एसिड सल्फरिक। तो इसको यूज़ करना इतना इजी नहीं है, इसको हर कोई यूज़ नहीं करता है। जो फार्मासिस्ट हैं, जो <clears throat> केमिस्ट्री को जानते हैं और जो इन दवाइयों को बनाते हैं, जैसे कंपनीज बनाती है, तो इसको भी बहुत ध्यान से बनाया जाता है, क्योंकि अगर इन दोनों के मेल से सिर्फ दो घटक हैं, इसमें सबसे पहले कलमी सोडा, दूसरा है एसिड सल्फरिक। जैसे आप पिक्चर्स में देख रहे हैं एसिड सल्फरिक बहुत, आप जब एसिड का टर्म आ रहा है तो यानी ये अच्छे से तेजाब ही है, यानी शुद्ध तेजाब है, वो भी सल्फर का। तो इसको बहुत ही ध्यान से और बहुत ही केयरफुली इसको यूज़ किया जाता है। इन दोनों के घटक से ही शीतल पर्पटी का निर्माण होता है। और पर्पटी टर्म जो यूज़ कर रहे हैं ये क्यों है, क्या है, ये मैं व्लॉग्स में पहले बता चुका हूँ, तो उसको आप ज़रूर चेक करिए, आपको सब चीज़ें समझ में आएंगी। शीतल पर्पटी दो चीज़ों से बनती है, एसिड सल्फरिक और कलमी सोडा से। और इसका धुआं भी अगर लग गया किसी को, यानी अगर ये बनाते समय, प्रोसेस करते समय अगर किसी को धुआं भी, इसका स्मोक भी अगर लग जाता है तो पूरे शरीर पे जलन होने शुरू होता है और शरीर के साथ कुछ भी होने की संभावना है। तो आप तो पैकेजिंग आती है कंपनीज़ की शीतल पर्पटी के नाम से, बाय चांस अगर नहीं आती है तो आप किसी और नाम से कुछ सब्स्टिट्यूट भी निकालती कंपनी उसको अपग्रेड करके, तो आप उसको भी यूज़ कर सकते हैं। अब बात करते हैं दोस्तों ये किन रोगों में यूज़ होता है, ये क्यों बनाया गया, किन रोगों के लिए बनाया गया। दोस्तों यूरिन संबंधित, यूरिन संबंधित जैसे आप ये पिक्चर्स में देख रहे हैं, यूरिन संबंधित जितनी भी बीमारियां होती हैं, जैसे पीला पेशाब आना या आपको किसी भी मूत्रावरोध हो रहा है, यानी आपको रुक रुक के पेशाब आ रहा है, उसमें भी काफ़ी अच्छा काम करता है। अम्ल पित्त है, यानी आपकी पित्त की जो वृद्धि हो रही है बॉडी में, जो हाइड्रोक्लोरिक एसिड होता है अपनी बॉडी में, जो खाना पचाता है, डाइजेशन के काम आता है, उसमें अगर आपका इंक्रीमेंट हो रहा है तो उसमें भी ये शीतल पर्पटी काफ़ी अच्छा काम करता है। यकृत विकार, यकृत विकार यानी लीवर से संबंधित अगर आपको प्रॉब्लम है, उसमें भी आप इसको ले सकते हैं। दोस्तों अब बात करते हैं इसको शीतल पर्पटी को लेना कैसे, यानी इसको अगर आप लेना चाहते हैं, आपको इन चीज़ों में से यूरिन संबंधित अगर आपको कोई भी रोग है तो आप शीतल पर्पटी लीजिए। अब इसको लेना कैसे है मैं आपको बता रहा हूँ। इसको दोस्तों जीरे के पानी यानी क्यूमिन सीड होता है, क्यूमिन सीड को हम हिंदी में जीरा कहते हैं, जीरे के पानी के साथ लिया जाता है। इसमें दो पैकेजिंग आती है, सबसे पहले मैं आपको बता दूं शीतल पर्पटी में दो पैकेजिंग आती है, एक पाँच ग्राम की आती है, एक दस ग्राम की आती है। तो पाँच ग्राम की अगर आपको शीतल पर्पटी की पैकेजिंग मिल रही है तो उसकी आप ट्वेंटी इंटेक्स बनाइए, यानी बीस मात्राएं आपको डिवाइड कर लेना है, बीस पुड़िया इसकी बना लेनी है। और दस ग्राम की आ रही है तो इसका डबल कर दीजिए, यानी चालीस पुड़िया, यानी चालीस मात्राएँ आपको डिवाइड करके रख लेना है। और शीतल पर्पटी का यूज़ 24 घंटे में एक बार, यानी सिर्फ रात को सोते समय किया जाएगा। सोते समय इसलिए बोला जाता है क्योंकि अगर बॉडी जब आपकी सोती है तो रिकवरी मोड में रहती है, तो जो भी दिन भर का स्ट्रेस होता है या आपको जो भी प्रॉब्लम होती है वो बॉडी उस समय स्लीपिंग टाइम वो रिकवर करती है। तो उसके, उस टाइम में अगर आपको ये मेडिसिन जाता है तो रिकवरी में बूस्ट आता है, उसमें काफ़ी अच्छे रिजल्ट मिलते हैं। तो आप इसको इंटेक्स बना लिए हैं आपने और जीरे के पानी के साथ लिया जाता है, यानी इसको आप जीरे के पानी में मिला भी सकते हैं और अगर नहीं मिलाना है तो आप पाउडर मुंह में रख के जीरे का पानी पीजिए। सिर्फ एक ही तरीका है शीतल पर्पटी को कंज्यूम करने का, वो है जीरे का पानी। आप कितना पानी लेना है आपको ये भी बता रहा हूँ। एक कप पानी बहुत है। एक कप पानी जो अपना टी कप आता है, कॉफ़ी कप नहीं, कॉफ़ी कप बड़ा हो जाता है, टी कप जो होता है नॉर्मल टी का कप होता है, उतना जीरे का पानी आप इसमें लीजिए और इसमें आप एक मात्रा जो आपने डिवाइड करके रखी है ट्वेंटी या फोर्टी, जो भी आपको पैकेजिंग मिली है दस ग्राम या पाँच ग्राम, उसमें आप इसकी मात्रा एक पुड़िया उसमें डाल दीजिए पानी में, अच्छे से मिक्स करिए और पी जाइए। अगर आपको वैसे नहीं करना है तो आप पहले कंज्यूम कर लीजिए एक मात्रा, उसके बाद आप इसको पानी पी लीजिए। मैं सजेस्ट करूँगा कि आप इसको पानी में घोल के लीजिए। पानी में अगर मिक्स करके आप लेंगे तो वो ईजीली चले जाएगा और अच्छे से वो असर दिखाएगा। जीरे के पानी यानी क्यूमिन सीड वाटर के साथ इसको अगर आप लेते हैं तो शीतल पर्पटी काफ़ी अच्छा काम करती है, काफ़ी अच्छे लाभ पहुंचाएगी आपके यूरिन डिसफंक्शन या यूरिन आपको जो भी दिक्कत हो रही है, रुक रुक के पेशाब आना, यूरिन में जलन होना, अम्ल पित्त की वृद्धि यानी हाइड्रोक्लोरिक एसिड का इंक्रीमेंट होना आपकी बॉडी में, उन सभी में काफ़ी अच्छा काम करता है शीतल पर्पटी। शीतल पर्पटी दोस्तों सभी कंपनियां बनाती हैं, सभी कंपनीज़ के अच्छे आते हैं, आप कोई भी कंपनीज ले सकते हैं। किन कंपनीज़ पे आपको ट्रस्ट करना है या किन कंपनीज बेस्ट हैं जो उसका प्रीवियस व्लॉग में बना चुका हूं, तो आप उसको ज़रूर देखिएगा, आपको काफ़ी मज़ा आएगा, आपको काफ़ी नॉलेज मिलेगा। बहुत सारी कंपनीज हैं जो क्लासिकल मेडिसिन आज भी बनाती हैं क्योंकि उनके रीजन में या उनके एरिया में वो इंग्रेडिएंट्स या वो घटक उपलब्ध हैं जो उनसे ये सब क्लासिकल कंपनी से बना सकते हैं। तो आप मेरा वो वाला चेक ज़रूर, व्लॉग ज़रूर चेक करिएगा जिसमें मैंने कंपनीज़ के बारे में बताया है। सो दोस्तों ये छोटा सा ब्लॉग शीतल पर्पटी के ऊपर, इससे संबंधित आपको कोई सवाल हो या आपको परचेस करना हो या कोई भी आपकी प्रॉब्लम हो यूरिन संबंधित, तो आप मेरे से कांटेक्ट कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में नंबर है, आप एक बार कांटेक्ट करिए, मैं आपको ज़रूर मदद करूंगा और जितनी भी प्रॉब्लम्स हैं आपकी उस पर क्योर करने की उसकी मदद करूंगा। शीतल प्रॉपर्टी अगर आपको कहीं मिलता है, नहीं मिलता है तो आप मिल जाता है अच्छी बात है, नहीं मिलता है तो आप मेरे से एक बार कॉन्टेक्ट करिए, मैं आपको सप्लाई ज़रूर दूंगा। सो दोस्तों that's all for today guys. ये छोटा सा ब्लॉग शीतल पर्पटी के ऊपर I hope आपको पसंद आया हो। पसंद आया है तो मेरे चैनल को लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए और ज़्यादा से ज़्यादा मेरे को शेयर करिए जिससे आपको अच्छी नॉलेज प्रोवाइड होना। So that's all for today guys. I hope you guys like this video. Please subscribe to my channel, share much as can with your family friends. तब तक के लिए बाय।